देश की राजधानी दिल्ली में जैसे जैसे कोरोना वायरस के मामले कम होते जा रहे हैं, वैसे वैसे दिल्ली सरकार रियायतों का ऐलान करती जा रही है। इसी क्रम में दिल्ली सरकार ने सोमवार से दिल्ली में बाजार, मॉल और मार्केट कॉम्प्लेक्स में सारी दुकानें सुबह 10 बजे से शाम 8 बजे तक खोलने की छूट दे दी है। वहीं दिल्ली में रेस्टोरेंट्स और निजी दफ्तरों को खोलने की अनुमति भी दी गई है। यही नहीं, दिल्ली सरकार ने साफ तौर पर कहा है कि यदि आगामी सप्ताह में कोविड 19 के मामलों में बढ़ोतरी होती है तो दिल्ली के बाजारों एवं रेस्टोरेंट्स में फिर से प्रतिबंध लागू किए जा सकते हैं। वहीं सरकार ने आगे कहा कि दिल्ली में कोविड 19 संबंधी हालात काफ़ी हद तक काबू में हैं और इस समय सरकार संभावित तीसरी लहर से निपटने की तैयारियों में दमखम से जुटी हुई है। सरकार की नई गाइडलाइन के मुताबिक सोमवार से 50% बैठने की क्षमता के साथ रेस्टोरेंट्स खोलने की अनुमति दी है। साथ ही निजी दफ्तर भी 50% क्षमता के साथ सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक खोले जा सकेंगे। इसके अलावा बाजार, मॉल और मार्केट कॉम्प्लेक्स में ओड इवन का फार्मूला खत्म करते हुए अब सारी दुकानों को सुबह 10 बजे से शाम 8 बजे तक खोलने का आदेश दिया गया है। CMArvindKejriwal ने साप्ताहिक बाजार को अनुमति दी है, लेकिन एक दिन में एक जोन में एक ही साप्ताहिक बाजार खोले जा सकेंगे। साथ ही शादियों में 20 लोगों के साथ घर या कोर्ट में ही हो सकती है। धार्मिक स्थल खोले जा रहे हैं, लेकिन श्रद्धालुओं को जाने की अनुमति नहीं होगी। दिल्ली मेट्रो अपनी 50% क्षमता के साथ चलती रहेगी। सोमवार से ऑटो कैब में अधिकतम 2 यात्री बैठ सकेंगे। इसके अलावा दूसरी ओर अभी सभी स्कूल, कॉलेज और शिक्षण संस्थान बंद रहेंगे। किसी भी तरह के सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और धार्मिक आयोजनों की अनुमति नहीं होगी। इसके अलावा swimming pool, stadium, sports complex, banquet hall, auditorium पूरी तरह से बंद रहेंगे। यही नहीं, दिल्ली में सैलून, स्पा और जिम के साथ पब्लिक पार्क और गार्डन भी पूरी तरह से बंद रहेंगे। सिनेमा हॉल, थिएटर और एंटरटेनमेंट पार्क भी अभी पाबंदियों में रहेंगे। ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि दिल्ली सरकार दिल्ली में जिस तरह से कोरोना के घटते मामलों पर दिल्ली में लगातार छूट दे रही है, तो बाकी की चीज़ों को कब तक रियायत मिलेगी। दिल्ली से अजीत कुमार की रिपोर्ट, HamWatan TV.